हेलो स्टूडेंट्स, जोहार। हम Dr.ANUPAMA MISHRA, lecturer, Marwari College, Ranchi, विषय नागपुरी। आज हम रउर मन के एलेवेंथ इलेक्टिव कर किताब टोंगरी और पझरा गद्य पद्य संग्रह भाग एक कर एक ठो कहनी जे कि किताब में गद्य भाग में संकलित है, रउर मन के पढ़ाब। कहनी कर नाम है सोन परी और इकर लेखक है डॉक्टर राम प्रसाद। तो हमरे आज कहनी पढ़ब सोन परी, उकर सारांश और संगे संगे हमरे ई कहनी कर समीक्षा हो करब। तले अंत में हम ई कहनी से संबंधित कुछ प्रश्न भी रउर मन के बताब जे कि परीक्षा में आवेला। तो सबसे पहले हमरे कहनी सोनपरी कर सारांश के जानब। सोनपरी कहनी लेखक राम प्रसाद कर लिखल एक ठो आत्मकथात्मक शैली में लिखल कहनी है। आत्मकथात्मक शैली कर कहनी उ होवेला जेकर में लेखक खुद कर कुछो अनुभव के लिखेला। कहनी कर जे लेखक है कहें उ है कहें डॉक्टर राम प्रसाद और ठेठ देहात कर रहवैया है कहें, मुदा शहर में नौकरी करे के चलते बरिस में एक दो धाव उ गाय गांव जाए पारे ना। गांव में उनकर छुआ बेरा कर संगी फेकू रहत रहे, जेकर से लेखक कर बड़ा जोर दोस्ती रहे और उ लेखक कर सहिया हो रहे। जब भी लेखक गांव जाते हैं उनकर सहिया फेकू गांव कर कोनो भी घटना नवा हो चाहे पुरना उनके सुनात रहें और इतना बढ़िया से सुनात रहें कि लेखक के उनकर कहेक में एगो कहनी रंग बुझात रहे। मुदा लेखक कहियो उनकर सुनाल कहनी के चाहे घटना के आपन लेखन कर अंश नहीं बनाए रहें। और ऐसन दुर्जोग होलक कि अब की धाव जब लेखक गांव गेलें तो उ जे कहनी के सुनलें, उस उ जे दुर्घटना के सुनलें, उकर शिकार उनकर सहिया फेकू हो जाए रहे। आपन प्रिय सहिया कर अचका ऐसन नुकसान कर खबर सुन के लेखक के बड़ा दुख होलक, काले कि उनकर उ बचपन कर संगी रहे और बचपन कर संगे बचपन में उकर संगे जितना भी समय उ बिताए रहें सब के उ याद करे लागलें। कैसे संगे संगे खेलत रहें, गरू चराए जात रहें, स्कूल जात रहें, और ढाना, गुच्चू, बित्ती, छुरे, चिकनिया, कबड्डी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, चाल गोटी, तिखुर गोटी, सतघरवा और कतना रकम रकम कर खेल उनकर संगे उ खेलत रहें। फेकू कर मरक मरेक से लेखक के ओहे नियर दुख लागलक जैसन कि उनकर आपन माय बाप कर मरल बाद में उनके दुख लाग रहे। उ बड़ा जोर दुखी हो गए, उनकर आँख से लोर बहे लागलक। उनकर जे एगो धांगर रहे ठेपा, ओहे उनके फेकू कर मरे सब बात के बतालक और फेकू कर विषय में इहो कहलक कि फेकू आपन मौत नहीं मर हैं, मुदा उनके केहू जहर दे दे के मोराए देलक। फेकू गांव कर बड़ा बेस आदमी में गिनात रहें, तो कैसे केहू इतना बेस आदमी के जहर दे देवी। लेखक के ई बात से बड़ा अचरज अचरज लागलक। तब उकर उनकर धांगर जे रहे ठेपा, उ बतालक कि दोसर कर करनी कर सजा उनकर संगी उनकर सहिया फेकू के मिललक। उकर फेकू कर बाप कर नाम रहे भूखला और भूखला कर दोष कर कारण उकर बेटा फेकू कर जान गेलक। घटना ऐसन होए रहे, फेकू कर बाप भूखला जे है उकर ठिन ढीढ़ू गांव कर सोनार जे रहे सोना लाइन के बूढ़ा बंधा राखे के लिए देलक। बूढ़ा बांधा मतलब होवेला कि कोनो चीज़ के अगर केहू बांधा राखेला तो एगो तारीख तय रहेला कि इतना तारीख तक में उ अपन सामान के छोड़ाए लेवी और अगर उ नहीं छोड़ाएला तो उ दिन कर बाद से उ चीज़ डूब जाएला, चाहे जे जेकर ठिन बांधा राखल रहेला उकर हो जाएला, उखे कहे ना बूढ़ा बंधा। तो ढीढ़ू सोनार जे रहे अपन सोना के फेकू कर बाप भूखला ठिन तीन कोरी में बूढ़ा बांधा राख रहे। छोड़ाए दिन से एके दिन बगरा बीत रहे और ढीढ़ू आलक अपन सोना के छोड़ाए के लिए। मुदा भूखला बहुत भारी कंजूस आदमी रहे और लोभी भी रहे। उ एकदम से उकर सोना के देवे के लिए तैयार नहीं होलक। ढीढ़ू कतनो विनती करलक मुदा भूखला उके नहीं देलक। उकर सोना तीन सौ कर रहे जे कि तीन कोरी में डूब गेलक। इकर से ढीढ़ू के बड़ा रोष खीस लागलक, संगे संगे बड़ा पछतावा भी होलक। मुदा उ का करतक, चुपचाप खिसाए के हुआं से चल गेलक। तले फेकू कर बाप जे रहे भुखला, उ एक नंबर कर कंजूस आदमी रहे। चमड़ी जाए तो जाए मुदा डमड़ी दमड़ी नहीं जाए, ई कहवैत उकर ऊपरे सुपट बैठत रहे। फेकू जे रहे उकर पत्नी जे रहें सोनपरी रहें, उ उनके कहत रहें हमर ले घेचा कर एगो हार बनवाए दो। तो एक दिन फेकू अपन बाप से भुखला से सोना मांगलें, सोनपरी ले हार बनवाए के ले। मुदा भुखला जैसन कंजूस आदमी का के सोना देतक। तब फेकू का करलें, चाभी मिलाए के संदूक कर ताला खोल देलें और सोना के चुपचाप से निकलाए के ढेढ़ू कर घर चल गेलें। आपन सोन परी परी घरनी ले हार बनवाए के ले। तब जखन उ सोना के ढेढ़ू के देलें, सोना के देख के ढेढ़ू चिन्ह लेलक कि ई तो उकरे सोना हेके। अब उ मने मन सोचे लागलक कि ई सोना के मोय का नियर हथियाऊँ, कैसे इके फिर आपन घर में राख लूँ, और कोनो कोनो उपाय उ सोचे लागलक। सेहे बेरा फेकू उके बतालक कि उ सोना के चुपे चुपे अपन घर से लाइन है, केखू नहीं बता है। उके उ चोराए के अपन बाप कर संदूक से लाइन है। अब तो ढीढ़ू सोचे लागलक ई तो घर से सोना के चोराए के लाइन है, से ले इके जहर दे के मारियो देले केखो पता नहीं लागी और तीन सौ कर सोना जे हमर हाथ से चल जाए रहे फिर से मोर जगन आए जाई और केखो ई भी पता नहीं चली कि ढेढ़ू फेकू के मार है। उकर उपाय उ का करलक, चाह में जहर मिलाए देलक, मिसाए देलक और फेकू के पिए ले देलक। जखन फेकू एक घूंट चाह के पीलक तो उके बेस नहीं लागलक और कहलक चाह तो का नियर लागत है।
इकर से पहले जब फेकू के ढीढ़ू जहर वाला चाह देवत रहे तो उकर हाथ थरथराए लागत रहे, काले कि उकर आत्मा के स्वीकार नहीं रहे कि खो जान से मारे। फेकू तो निर्दोष रहे नी, से ले उकर आत्मा ढीढ़ू कर आत्मा नहीं चाहत रहे कि ई चाह के उ देतक, मुदा राक्षसी बुद्धि उकर हो जे रहे उ जीत गेलक और उ चाह के उके धराए देलक। जैसे फेकू कहलक चाह बेस नहीं लागत है, तुरते ढीढ़ू उके समझालक कि एखने तो बना ही सब ई चाह के माई छुआ पी ही, तनिक बगरा डबक जाहे से ले कसा लागत रही। तले फेकू के चाह सवादो नहीं लागत रहे, मुदा कोनो नियर घेंचा से हेठे उतराए देलक। अब चाह कर सवादी तो दूसरे रहे, ढीढ़ू कर बात में विश्वास करके फेकू तो चाह पी देलक, लेकिन तनिक देरी में वो अकबकाए लागलक। उकर अकबकाल देख के ढीढ़ू डराए गेलक, कहीं ई हमर घरे मोर जई तो फिर हम पकड़ाए जाब। से ले ऊ के कहेला चल बाबू मोके तोर टोला बटे जाए है, चल हमरे संगे जाब। तले उके संगे लेके जाएला और कुछ दूर में फेकू एकदम से चले के नहीं पारलक और बैठ गेलक। तले ढीढ़ू बहाना बनालक कि अरे मोके तो कुछ सामान मन किने के रहे, तेल नून मन, मैं तो कचिया लाने के भुलाए गेलो। तले उके छोड़ के अपन घर घुर आलक। हिने साँझ होवे लागलक, फेकू के कोन्हर देखत है बेचारा ओहे ठीन छटपटाए छटपटाए के डहरे में दम तोड़ देलक। ई बात के सब कोई गांव में का नियर जान लें उके तो ओहे मन जानत होबे। तो फेकू तो मर गेलक। अब ई कहनी के जब ठेपा लेखक के सुनालक तो लेखक के बड़ा दुख होलक और उ सोचलक कि आपन सहिया कर जे घरनी है सोनपरी उनकर से मिले जाए होई। सोनपरी ऊपरे बड़ा भारी विपत्ति पड़ रहे, तले उ से बेरा अपन नैहर चल जाए रहे। लेखक सोनपरी से मिले के लिए उनकर नैहर गेलें। उनके देख के सोनपरी बड़ा जोर से कांदे लागलें, एकदम जार बेजार होके कांदे लागलें। कितना सुंदर रहे सोनपरी, सोना नियर उनकर गतर रहे, से एकदम पीला पियर हो जाए। रंगीन छीट साड़ी पिंधे वाला एकदम सादा साड़ी पिंध रहे।
उनकर रूप देख के लेखक के बड़ा अफसोस लागल। तले सोनपरी आपन पुरुष कर मृत्यु कर कारण अपने ही के माने लागल और उनके बताए लागल। उनके बड़ा अफसोस रहे कि ना उनके उ सोना कर हार बनवाए के लिए कहते हैं और ना उनकर पति कर जान जातक। उ एहो बतालें कि उनके बचपने से गहना गुड़िया कर बड़ा शौक रहे। माए बाप आपन शौक से उनके गहना दे रहे, मुदा खाली घेचा कर हारे घटत रहे से उ उनके बनवाए के लिए कह दिलें। मुदा उ का जानत रहें कि उनकर पति चोराए के सोना लेबें और गहना बनवाबें। सहियाइन के बड़ा दुख रहे। सोनपरी सहियाइन के एहो बात कर बड़ा दुख रहे कि उनकर पुरुष कर जान जे है उ अकाल मृत्यु में चल गेलक। अगर कोनो रोग दुख होए रहतक तो उनके संतोष भी होतक, उनकर सेवा कर रहते, मुदा अकाल मृत्यु में अचक्का उनकर जान चल गेलक। और ई सब घटना कर दोषी उ सोनपरी अपने के खुद के मान लें कि अगर उ हार बनवाए के नहीं कहते हैं तो उनकर पति का जान नहीं जाता। लेखक उनके बड़ा समझाए ना कि जेकर जितना दिन जिए खाए के रहेला उ उतने दिन जिएला खाएला, इकर में केकरो दोष नखे। सहिया कर उतने ही दिन उम्र रहे से ले उ उतने ही दिन जी लें। आप सहिया से सहिया कर पत्नी सोनपरी से मिलजुल के लेखक अपन घर चल आलें। घर आए के भी उनके तनिको चैन नहीं मिलत रहे। घड़ी घड़ी उनकर मन में यह सवाल आवत रहे कि एक झन कर गलती कर सजा दोसर के का ले मिलेला। गलती तो भुखला कर रहे तो उकर सजा फेंकू के का ले मिलला। और इतना कम उम्र में उनकर फेंकू कर पत्नी जे सोनपरी रह रहलें उ विधवा हो गेलें। अब इतना लंबा उम्र, इतना लंबा जिंदगी उनकर कैसे कटी, यह दुई गो सवाल लेखक के बेचैन कर दे रहे। अब वह सोच सोचत सोचते सोचते एखन भी वो परेशान हो जाए। तो ई होलक कहनी सोनपरी। सोनपरी कहनी जे है लेखक कर आत्मकथात्मक शैली से लिखल है और गांव घर कर कहनी है के जेकर में लेखक ग्रामीण वातावरण कर बड़ा सुंदर वर्णन कईर हैं।
कहनी कर भाषा जे है नागपुरी में है, ठेठ नागपुरी में है और जे भी पात्र हैं कहनी कर अनुसार हैं और उमन कर भाषा जे है पात्र कर अनुसार है। लेखक बहुत बुद्धिमान हैं और बड़ा सुंदर ढंग से आत्मकथात्मक शैली में ई कहनी के लिख हैं। कहनी हमरे के इहो शिक्षा देवेला कि कोनो काम के करे से पहले जरूर सोच सोचे और विचार करे के चाही। गलत काम कर गलत नतीजा होवेला। तो ई होला कहनी सोनपरी कर सारांश और समीक्षा। इकर से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी आवेला जे हम रउर मन के बताए देवत ही, रउरे मन इकर आंसर खुद अपने से लिखब। जैसे ई कहनी कौन शैली में लिखल जाए, हम बताए रही कि ई कहनी आत्मकथात्मक शैली में लिखल जाए। लेखक कहाँ रहत रहें? लेखक शहर में रहत रहें। लेखक कर सहिया कर का नाव रहे? लेखक कर सहिया कर नाव फेकू रहे। गांव कर हर घटना कर खबर लेखक के कहाँ से मिलत रहे? तो एकर आंसर का हुई? अपन सहिया फेकू से मिलत रहे। फेकू लेखक कर कैसन संगी रहे? फेकू लेखक कर बचपन कर संगी रहे, उकन उनकर सहिया रहे। फेकू कर नुकसान होवे खबर जान के लेखक कर का प्रतिक्रिया होला? लेखक बहुत उदास हो गए, उनकर आँख से लोर चुए लागलक और वो जाने के लिए बेचैन हो गए कि ले फेकू कर मृत्यु कैसे होला। फेकू कर मृत्यु अकाल मृत्यु रहे, इके लेखक के के बतालक? के बतालक? लेखक कर धांगर ठेपा बतालक। फेकू कैसन आदमी रहे? केकर करनी कर फल फेकू के भोगे के पड़लक? फेकू बहुत बढ़िया आदमी रहे और अपन बाप कर करनी कर फल फेकू के भोगे के पड़लक। फेकू कर बाप कर का नाम रहे? का नाम रहे? उ कैसन आदमी रहे? फेकू कर बाप कर नाम भूखला रहे, उ महाकंजूस आदमी रहे। बूढ़ा बंधा का होवेला? हमरो मन के बता ही बूढ़ा बंधा का होवेला। ढीढ़ू भूखला से काले नाराज रहे? ढीढ़ू कर सोना के भूखला हड़प ले रहे बेईमानी कर के, से ले भूखला से ढीढ़ू नाराज रहे। फेकू काले अपन बाप से सोना मांगत रहे? फेकू कर घरनी जे रहे सोनपरी, उनके घेंचा कर हार चाही रहे, तो अपन बाप से फेकू हार बनवाए के लिए सोना मांगत रहे।
ढीढ़ू काले फेंकू के मारे के लिए सोचलक? काले कि ढीढ़ू कर सोना फेंकू अपन बाप से चोराए के लाइन रहे और फेंकू एहो बताला कि हम केखो नहीं बताए के चुपचाप से लाइन ही। तो अपन सोना फिर से लेवे के लिए ढीढ़ू फेंकू के मारे के लिए सोचलक। ढीढ़ू फेंकू के कैसे मारलक? ढीढ़ू चाह में जहर मिसाए के फेंकू के पिए के लिए दे देलक, जेके पी के फेंकू कर जान चल गेलक। फेंकू कर घरनी कर का नाम रहे? फेंकू कर घरनी कर नाम सोनपरी रहे और ई कहानी कर नाम भी उनकरे नाम से है, सोनपरी। सोनपरी के का चीज कर अफसोस रहे? सोनपरी के यह चीज कर अफसोस रहे कि उनकर चलते उनकर पति कर जान गेलक। अगर वो घेंचा कर हार बनवाए फरमाइश नहीं कर रहता तो उनकर पति कर जान नहीं जाता। लेखक के कौन सवाल रही रही के एखन तक तकलीफ देवेला? दुई गो। एगो तो दोसर कर करनी कर सजा दूसर के काले मिलेला और इतना कम उम्र में उनकर सहियाइन सोनपरी विधवा हो गए, इतना लंबा जिंदगी उ एकला कैसे काटबे। तो ई कहनी से हमरे के का शिक्षा मिलेला? ई कहनी से हमरे के यह शिक्षा मिलेला कि लोभ पाप है के पाप से मृत्यु हो जाएला। केकरो चीज़ के लोभ नहीं करे के चाही। फेंकू कर बाप तीन सौ रुपया कर सोना के लोभ करलक और उकर सजा अपन बेटा कर जान गंवाए के पालक। फेंकू भी सोना चोराए के पाप करलक और अपन जान गंवालक। सेहेले पाप कर कमाई कभी भी घर में बरकत नहीं लानेला, सेले पाप नहीं करे के चाही। हमरे के ई शिक्षा ई कहनी से मिललक। तो हमके विश्वास है रउर मन के सोनपरी कहनी समझ में आए जाए रही। जे जे क्वेश्चन के आंसर हम बताली ओहो समझ में आए जाए रही। तो आज ले इतने, धन्यवाद।